अब हम इस वीडियो में नई शिक्षा नीति 2020 की मुख्य बातें डिस्कस करेंगे, लेकिन संक्षिप्त रूप में, यानी कि highlights of the new education policy for short. आपने देखिए अभी तक न्यू Education Policy पढ़ी होगी, बहुत लंबी पॉलिसी पढ़ी होगी, लेकिन आपको उसको मैं पूरा निचोड़, पूरा संक्षिप्त रूप बता दूंगा इस वीडियो के अंदर, तो आप उसे ध्यान से देखिए। सो देखिए यहाँ पे क्या है कि नई शिक्षा नीति 2020, नई शिक्षा नीति में नया क्या-क्या है। अब देखिए है क्या कि हमारा जो तकरीबन 34 साल बाद, यानी कि 34 इयर्स के बाद हमारी नई शिक्षा नीति आई है। बहुत सारे बदलाव किए गए हैं इंडियन एजुकेशन को लेके, इनकी भारतीय शिक्षा को लेके। आप देखिए इंडियन एजुकेशन की भारतीय शिक्षा का स्तर काफ़ी गिरता जा रहा है, तो गवर्नमेंट जो सरकार है बहुत कदम उठा रही है कि उसके और आगे बढ़ाया जाए। आप देखिए जैसे सरकारी स्कूल है और प्राइवेट स्कूल है, तो देखिए तकरीबन 70-80% पेरेंट्स अपने बच्चे को प्राइवेट स्कूल में पढ़ाना चाहते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पे पता है इनको शिक्षा अच्छी मिलेगी, सरकारी स्कूल में नहीं। तो किताबें सेम होती हैं, सब कुछ सेम होता है, लेकिन शिक्षा की नीति है वो फ़र्क पड़ जाती है। तो गवर्नमेंट ने उसे अपने ध्यान में रखते हुए बहुत सारी चीज़ें बदलाव की हैं कि ताकि हर एक स्टूडेंट को, हर एक विद्यार्थी को, हर एक बच्चे को, हर एक व्यक्ति को एक सी शिक्षा मिले। तो देखिए वो कौन सी शिक्षा है, तो क्या-क्या डिस्कस किया गया है, चलते हैं। देखिए मैंने जैसे आपको बताया कि 34 साल हो चुके हैं, उसके बाद हमारी नई शिक्षा नीति आई है, तो जाहिर सी बात है बहुत सारी चीज़ें उसमें नई देखने को मिलेंगी। सो, अभी तक देखिए ये लागू नहीं है, लेकिन धीरे-धीरे लागू हो जाएगी। देखिए बहुत सारी पॉलिसी ऐसी होती हैं, नीतियाँ ऐसी होती हैं, लेकिन तैयार हो जाती हैं, लेकिन लागू होने में टाइम लग जाता है। सो, देखिए पहला पॉइंट हम डिस्कस करते हैं। पहला पॉइंट है नई शिक्षा नीति में पाँच, मैं यहाँ पे एक बार आपको और बता दूँ, आप ये फ़ोटो देख रहे हैं नई शिक्षा नीति में जो हमारे, अ, शिक्षा मंत्री हैं, अभी तो धर्मेंद्र प्रधान हैं नए वाले, लेकिन ये रमेश पोखरियाल निशंक जी का फ़ोटो यहाँ पे लगा है। यानी कि जब शिक्षा नीति बनी थी तब रमेश पोखरियाल निशंक जी हमारे एजुकेशन मिनिस्टर थे, लेकिन अभी क्या है धर्मेंद्र प्रधान है। हो सकता है आगे जाके वो भी बदल जाए, लेकिन एट प्रेजेंट टाइम में वर्तमान समय में धर्मेंद्र प्रधान है। सो चलिए देखिए पहला पॉइंट डिस्कस करते हैं। नई शिक्षा नीति में पाँचवीं क्लास तक मातृभाषा, स्थानीय या क्षेत्रीय भाषा में पढ़ाई का माध्यम रखने की बात कही गई है। इसे क्लास 8 या उससे आगे भी बढ़ाया जा सकता है। विदेशी भाषाओं की पढ़ाई सेकेंडरी लेवल से होगी। हालांकि नई शिक्षा नीति में यह भी कहा गया है कि किसी भी भाषा को थोपा नहीं जाएगा। अब देखें यहाँ पे क्या है, नई शिक्षा नीति में क्या है ना कि पाँचवीं क्लास तक मातृभाषा, स्थानीय या क्षेत्रीय भाषा में पढ़ाई का माध्यम रखने की बात की गई है। मान लीजिए जैसे मैं पंजाब से हूँ, आप पंजाब से हैं, बिहार से हैं, दिल्ली में हैं। पंजाब की मातृभाषा होगी है यहाँ पे पंजाबी, साउथ वालों की जैसे आंध्र प्रदेश की होगी तेलुगु, तमिलनाडु को होगी तमिल, है ना। तो जो जैसे गुजरात की होगी गुजराती, है ना। तो होता क्या है कि जो हमारी मातृभाषा है, जिस भाषा में हम बात करते हैं, पाँचवीं क्लास तक क्या है बच्चों को उस स्थानीय भाषा, उस क्षेत्रीय भाषा में पढ़ाई का माध्यम रखने का अधिकार होगा। जैसे कोई बच्चा पंजाब से है, वो पंजाबी बोलता है, तो वो पंजाबी भाषा में, अपनी मातृभाषा में पढ़ाई करेगा पाँचवीं क्लास तक। उसके बाद क्या है, उसे और आगे बढ़ाया जा सकता है, वो आठवीं कक्षा तक भी अपनी पढ़ाई कर सकता है अपने पंजाबी मीडियम से या तेलुगु मीडियम से, है ना। उसे और आगे भी बढ़ाया जा सकता है। हालांकि देखिए यहाँ तक क्या है, यहाँ पे दसवीं तक क्या है, टेंथ तक यहाँ पे अभी भी पंजाब में पंजाबी क्लास में, पंजाबी मातृभाषा में आप अभी भी पढ़ सकते हैं। सो यहाँ पे क्या है कि पाँचवीं क्लास तक है, फिर आठवीं, फिर आगे भी इसे बढ़ाया जा सकता है। विदेशी भाषाओं की पढ़ाई क्या है, सेकेंडरी होगी। विदेशी भाषा जैसे देखिए इंग्लिश है, फ्रेंच है, इसकी सेकेंडरी होगी। नई शिक्षा नीति में देखिए ये भी कहा गया है कि भाषा को थोपा नहीं जाएगा। ज़रूरी नहीं है कि भाषा को थोप दिया, जैसे होता है ना कई स्कूलों में स्कूलों में देखिए अभी तक फ्रेंच भाषा पढ़ाई जाने लगी है, है ना, थोपा जाएगा नहीं, फ्रेंच में नंबर लाने ज़रूरी है, इंग्लिश में पास नहीं होंगे तो फेल कर देंगे, ऐसा कुछ नहीं होगा। बच्चों का देखिए जो बोझ है वो यहाँ पे कम किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए पॉइंट नंबर दो है यहाँ पे, साल 2030 तक, साल 2030 तक स्कूली शिक्षा में 100% या 100% जी I R यानी कि ग्रॉस इनरोलमेंट रेशो के साथ माध्यमिक स्तर तक एजुकेशन फॉर ऑल का लक्ष्य रखा गया है। यानी कि यहाँ पे क्या है देखिए, hundred percent G R G E R gross enrolment ratio. अब देखिए ग्रॉस इनरोलमेंट रेशो का मतलब क्या है कि शिक्षा जो है हर एक बच्चे तक पहुंचाना, हर एक व्यक्ति तक पहुंचाना। माध्यमिक स्तर तक क्या है कि सभी के लिए शिक्षा को अनिवार्य करना। आपको पता है कि शिक्षा के बिना इंसान जो है वो जानवर के समान है। बहुत सारे बच्चे देखिए शिक्षा अपनी छोड़ देते बीच में किसी वजह से, लेकिन यहाँ पे क्या है कि अभी जी ई आर के तहत आप सभी को जोड़ा जाएगा 2030 तक, यानी कि 10 साल का यहाँ पे क्या है टारगेट रखा गया है, लक्ष्य रखा गया है। पॉइंट नंबर तीन है यहाँ पे, अभी स्कूल से दूर रह रहे दो करोड़ बच्चों को द्वारा मुख्य धारा से जोड़ा जाएगा, ठीक है। यानी कि देखिए अभी तक क्या है कि तकरीबन दो करोड़ जो बच्चे हैं वो मुख्य धारा से, यानी कि जो देखिए अपनी पढ़ाई को छोड़ चुके हैं उनको फिर से करेक्ट करना, फिर से लेके आना।
इसके लिए स्कूल के बुनियादी ढांचे का विकास और नवीन शिक्षा केंद्रों की स्थापना की जाएगी। अब देखिए इसके लिए क्या है, जो दो करोड़ बच्चे हैं उनको द्वारा मुख्य धारा से जोड़ा जाएगा। मुख्य धारा मतलब कि जो स्कूलों में शिक्षा चल रही है सभी के लिए उनको उनके साथ ही जोड़ा जाएगा। इसके लिए बुनियादी ढांचा जो है, जो बेसिक स्ट्रक्चर है बुनियादी ढांचा शिक्षा का, उसका विकास किया जाएगा। नए नए शिक्षा केंद्र बनाए जाएंगे कि ताकि जो बच्चे पढ़ाई छोड़ चुके हैं उनको भी एडजस्ट किया जाए। ठीक है, देखिए स्कूल नए बनेंगे तभी तो बच्चे आएंगे ना। अब पुराने स्कूलों में देखिए दो करोड़ बच्चे कहाँ फिट हो जाएंगे। पॉइंट नंबर चार है स्कूल पाठ्यक्रम। स्कूल के पाठ्यक्रम में टेन प्लस टू ढांचे की जगह, टेन प्लस टू मतलब दसवीं के बाद जब आप ग्यारहवीं बारहवीं करते हैं ना, तो उसे बोलते हैं टेन प्लस टू। ढांचे की जगह पाँच प्लस तीन प्लस तीन प्लस चार, ठीक है, ये नया पाठ्यक्रम संरचना लागू किया जाएगा जो कि कमर्शियल तीन से आठ, आठ से ग्यारह, ग्यारह से चौदह, चौदह से अठारह उम्र के बच्चों के लिए है। अब देखिए यहाँ पे क्या है, तीन से आठ उम्र के लिए क्या है कि वो पाँचवीं क्लास तक आएगा, फिर से तीन क्लास आगे वो आठ से ग्यारह साल तक, ग्यारह से चौदह तक, फिर तीन से तीन साल आगे बढ़ जाएगा, और चौदह से अठारह साल के बीच में क्या है वो चार साल के लिए आगे बढ़ जाएगा। अब देखिए इसमें क्या है, इन्होंने पाँच प्लस तीन प्लस आठ यानी कि बहुत सारी चीज़ें कवर की हैं, पाँचवीं, आठवीं, ग्यारहवीं और बीच में ही इन्होंने सब कुछ कवर कर लिया है ना। तो कहने का मतलब क्या है कि जो अभी तक हमारा जो टेन प्लस टू सिस्टम चल रहा था उसको चेंज करके five plus three plus three system यहाँ पे लागू किया जाएगा, जिसमें क्या है कि बहुत सारे बच्चे अपनी मर्ज़ी के अनुसार अपने विषय को चूज़ कर सकते हैं। अभी देखिए जैसे बहुत सारे, जैसे आप बच्चे हैं, है ना, तो आपने क्या है कि अभी तक जैसे आपने दसवीं बारहवीं, हालांकि हमने भी जैसे की है, तो हमने दसवीं के बाद जैसे होता है ना मेडिकल नॉन मेडिकल रख लो, आर्ट्स रख लो, कॉमर्स रख लो, तो कॉमर्स वाला बच्चा वो नहीं पढ़ सकता आर्ट्स, आर्ट्स वाला साइंस नहीं पढ़ सकता। तो ऐसा इसमें अभी चेंजेस किया जाएगा। अभी अगर किसी को पढ़ना है वो भी उसमें पढ़ सकता है। सो देखिए इसमें अब तक दूर रखे गए तीन से छः साल के बच्चों को स्कूली पाठ्यक्रम के तहत लाने का प्रावधान है, जिसे विश्व स्तर पर बच्चे के मानसिक विकास के लिए महत्वपूर्ण चरण के रूप में मान्यता दी गई है। ठीक है, यहाँ पर देखिए तीन से छः साल के बच्चों को देखिए स्कूली पाठ्यक्रम के तहत लाने का प्रावधान है। जो बच्चे तीन से छः साल की उम्र के हैं, जिनको अभी तक दूर रखा गया है, वो स्कूली पाठ्यक्रम के तहत आ जाएंगे, है ना। तो नई प्रणाली यानी कि पांचवा पॉइंट क्या है, नई प्रणाली में प्री स्कूलिंग के साथ नई प्रणाली में प्री स्कूलिंग के साथ 12 साल की स्कूली शिक्षा और तीन साल की आंगनवाड़ी होगी। यानी कि देखिए जो प्री स्कूलिंग है वहाँ पे क्या है, 12 साल की स्कूली शिक्षा होगी, यानी कि बच्चा स्कूल में 12 साल के लिए पढ़ेगा, तीन साल के लिए उसकी देखिए उसकी आंगनवाड़ी होगी। आंगनवाड़ी मतलब जहाँ पे बच्चा बैठना उठना सीखता है। इसके तहत छात्रों की शुरुआती स्टेज की पढ़ाई के लिए तीन सालों की प्री प्राइमरी और पहली तथा दूसरी क्लास को रखा गया है। अब देखिए जो छात्र शुरुआती स्टेज है, यानी कि जिसको अभी स्कूल पढ़ने के लिए भेजना है, तो तीन सालों के लिए, यहाँ पे देखिए तीन सालों है, यहाँ पे करेक्ट कर लीजिए, तीन सालों की प्री प्राइमरी, प्राइमरी मतलब कि प्री प्राइमरी मतलब कि जब बच्चों को बैठना उठना वो सीखता है, है ना, वो चीज़ें पहली तथा दूसरी क्लास को रखा जाएगा इसमें छात्रों को। ठीक है, शुरुआती स्टेज में क्या है, प्री प्राइमरी आ गई और पहली दूसरी क्लास आ गई जिसमें बच्चा टेबल्स थोड़े थोड़े सीखता है, पेंसिल पकड़ना सीखता है, लिखना सीखता है, वैसे करके। अगले स्टेज में तीसरी, चौथी और पाँचवीं क्लास को रखा गया है। इसके बाद मिडिल स्कूल यानी कि छः से आठ कक्षा में सब्जेक्ट का इंट्रोडक्शन कराया जाएगा। सभी छात्र केवल तीसरी, पाँचवीं और आठवीं कक्षा में परीक्षा देंगे। दसवीं और बारहवीं की बोर्ड की परीक्षा पहले की तरह जारी रहेगी। अब देखिए स्कूल में क्या है कि पहले बच्चे प्री प्राइमरी, फिर पहली दूसरी करेंगे, अगले स्टेज तीसरी, चौथी, पाँचवीं क्लास आएगी, उसके बाद देखिए मिडिल क्लास आएगी, मिडिल स्कूल मतलब छवीं, छठी से आठवीं तक। उसके बाद देखिए सब्जेक्ट उसे बताए जाएंगे, पाँचवीं तक तो उसके ऊपर कोई बोझ नहीं है, छठी से आठवीं के में, आठवीं के बीच में क्या है, उसे सब्जेक्ट जो है वो बताया जाएगा। जैसे ये सब्जेक्ट है सोशोलॉजी, ये सब्जेक्ट है जैसे सोशल का ये है, साइंस का ये है, मैथ्स का, ऐसे करके। और देखिए सभी छात्र क्या है, तीसरी, पाँचवीं और आठवीं कक्षा में परीक्षा देंगे, यानी कि परीक्षा कब होगी, तीसरी, पाँचवीं और आठवीं कक्षा तक। आठवीं कक्षा तक परीक्षा होगी, दसवीं और बारहवीं की बोर्ड की परीक्षा जो है वो पहले की तरह जारी रहेगी। लेकिन बच्चों के समग्र विकास को, लेकिन बच्चों के समग्र विकास करने के लक्ष्य को ध्यान में रखते हुए इन्हें नया स्वरूप दिया जाएगा। यानी कि देखिए दसवीं बार की बारहवीं की बोर्ड की परीक्षा तो है, लेकिन क्या है कि बच्चों का विकास करने के लिए इसे नया स्वरूप मिलेगा, इसमें चेंज होगा कुछ। एक नया राष्ट्रीय आंकलन केंद्र परख एक मानक निर्धारण निकाय के रूप में स्थापित किया जाएगा। देखिए इसके लिए क्या है कि एक नया राष्ट्रीय आंकलन केंद्र परख जो है वो बनाया जाएगा, ठीक है, कि ताकि निर्धारक निकाय के रूप में, यानी कि मानक निकाय है ना कि बच्चों के लिए क्या ज़रूरी है क्या नहीं ज़रूरी है, वो इसमें देखा जाए।
पढ़ने लिखने और जोड़ घटाव की बुनियादी योग्यता पर जोर दिया जाएगा। बुनियादी साक्षरता और संख्यात्मक ज्ञान की प्राप्ति को सही ढंग से सीखने के लिए अत्यंत जरूरी व एवं पहली आवश्यकता मानते हुए एनईपी यानी कि नेशनल Education Policy 2020 में मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा बुनियादी साक्षरता और संख्यात्मक ज्ञान पर एक राष्ट्रीय मिशन की स्थापना की जाने पर विशेष जोर दिया गया। यहाँ पे देखिए, पढ़ने लिखने, जोड़ घटाव के लिए, है ना, संख्यात्मक ज्ञान के लिए क्या है, यहाँ पे बुनियादी योग्यता पर जोर दिया गया कि बच्चों का जो दिमाग है वो क्या है, वो विकसित हो जाए। तो न्यू Education Policy में क्या है, सही ढंग से प्राप्त करने के लिए इसमें क्या है, विकास मंत्रालय ने क्या है कि एक राष्ट्रीय मिशन की स्थापना करने में विशेष विशेष जोर दिया है कि ताकि जो बच्चे का दिमाग है वो सही रूप से क्या है, वो विकसित हो जाए। एनसीईआरटी आठवीं एनसीईआरटी आठ वर्ष की आयु तक के बच्चों के लिए प्रारंभिक बचपन देखभाल और शिक्षा के लिए एक राष्ट्रीय पाठ्यक्रम और शैक्षणिक ढांचा विकसित करेगा। आप देखिए, एनसीईआरटी का काम क्या होता है कि स्कूली स्तर के बच्चों के लिए जो है वो पाठ्यक्रम तैयार करना, उनको वो चीज़ें बताना जो उनके लिए ज़रूरी है। ठीक है, तो एनसीईआरटी क्या है, आठ वर्ष की आयु के बच्चों के लिए क्या है, प्रारंभिक बचपन या देखभाल हो सकती है उसमें। तो यानी कि एनसीईआरटी का यहाँ पे काम क्या है कि आठ वर्ष तक की आयु के लिए बच्चों के लिए क्या है, यहाँ पे पाठ्यक्रम तैयार करना स्कूल के लिए, जिसे वो अच्छे से समझ सकें। सो देखिए, पॉइंट नंबर आठ है कि स्कूलों में शैक्षणिक धाराओं, पाठ्येतर गतिविधियों और व्यावसायिक शिक्षा के बीच अंतर नहीं किया गया। यानी कि देखिए यहाँ पे क्या है कि जो स्कूल है वहाँ पे क्या है, शैक्षणिक धारा में कोई अंतर नहीं है, पाठ्योत्तर गतिविधि में कोई अंतर, ऐसा नहीं कि वो पूरा पाठ्यक्रम चेंज कर देंगे। व्यावसायिक शिक्षा के बीच भी कोई खास अंतर नहीं है। देखिए खास अंतर मतलब कि ऐसा नहीं कि पॉलिसी नई आ गई है ना, पॉलिसी नई आ गई तो सब कुछ चेंज कर देंगे, सारा सिलेबस चेंज, ऐसा नहीं है। सिलेबस रही वही रहेगा, लेकिन कुछ चीज़ें नई ऐड हो जाएंगी। सो पॉइंट नंबर नौ है, सामाजिक और आर्थिक नज़रिए से वंचित समूहों, जिसे एस ई डी जी कहा जाता है, इसकी विशेष शिक्षा पर जोर दिया जाएगा। आप देखिए जो आर्थिक नज़रिए से वंचित समूह है, इनकी जिनके पास पैसे नहीं पढ़ने के लिए, सामाजिक तौर पर भी और आर्थिक तौर पर तौर पर भी जो कमज़ोर है, उनकी शिक्षा पे विशेष जोर दिया जाएगा, उनको जोड़ा जाएगा कि ताकि वो भी शिक्षा को प्राप्त कर सकें। सो नेक्स्ट देखें यहाँ पे पॉइंट नंबर दस, शिक्षकों के लिए राष्ट्रीय प्रोफेशनल मानक यानी कि एन पी एस टी राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा वर्ष 2022 तक विकसित किया जाएगा। यानी कि 2022 तक क्या है, शिक्षकों के लिए किया है कि राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद बनाया जाएगा, जिसके तहत एनसीईआरटी, एससीईआरटी शिक्षकों और सभी स्तरों पर स्तरों एवं क्षेत्रों के विशेष विशेषज्ञ संगठनों के साथ परामर्श किया जाएगा। यानी कि देखिए यहाँ पे क्या है कि 2022 तक राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद बनाया जाएगा टीचरों के लिए, शिक्षकों के लिए, जिसका मतलब क्या होगा कि एनसीईआरटी, एससीईआरटी शिक्षकों और सभी स्तर के जितने भी देखिए विशेषज्ञ हैं, है ना, एक्सपर्ट हैं, उनके साथ परामर्श किया जाएगा कि ताकि शिक्षा को और कैसे बेहतर बनाया जाए। इसलिए राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद को बनाया जाएगा, विकसित किया जाएगा। देखिए यहाँ पे पॉइंट नंबर 11 है, मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है। यानी कि इसका मतलब है कि रमेश पोखरियाल निशंक अब देश के शिक्षा मंत्री कहलाएंगे। अभी तक देखिए हमारे देश के जो शिक्षा मंत्री हैं वो एमएचआरडी मिनिस्टर कहलाते थे। अभी तक देखिए रमेश पोखरियाल निशंक जो हैं वो जब इन्होंने पॉलिसी बनाई थी तो वो हमारे शिक्षा मंत्री थे, एमएचआरडी मिनिस्टर थे, लेकिन अभी धर्मेंद्र प्रधान बन चुके हैं। अभी क्या है, रमेश पोखरियाल निशंक जी क्या है, अभी हुआ था ना कैबिनेट को देखिए रीशफल किया गया, कुछ मंत्री हटाए गए, कुछ नए बनाए गए। तो यहाँ पे देखिए रमेश पोखरियाल निशंक जी अभी नहीं है शिक्षा मंत्री, धर्मेंद्र प्रधान है। ठीक है, तो मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदल के क्या किया गया है, शिक्षा मंत्रालय इनकी मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन कर दिया गया है। ये पॉइंट आपको याद रखना है, एग्जाम में आ सकता है कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर क्या किया गया है, शिक्षा मंत्रालय किया गया है। जीडीपी ग्रॉस डेवलपमेंट, ठीक है, जीडीपी का छः फीसद शिक्षा में लगाने का लक्ष्य जो अभी चार पॉइंट, ये देखिए ये पॉइंट है चार पॉइंट तैंतालीस फीसद है। यानी कि हमारे देखिए जो होती है ना जीडीपी जो हमारे देश की है, यानी कि एक साल में कितना पैसा देश को इनकम हुआ है ना, कितना आय हुआ, कितना व्यय हुआ, खर्चे कितने हुए, कमाई कितनी हुई, वो जीडीपी है। उसमें देखिए जितनी हमारे देश की जो जीडीपी है, ठीक है, उसका चार पॉइंट तैंतालीस फीसद कहाँ पे लगाया जाएगा, शिक्षा में। अब देखिए बहुत बड़ा रेशो होता है ये वाला, है ना, बहुत बड़ा रेशो होता है ये वाला, चार फीसद फीसद यहाँ पे लगाना, लाखों करोड़ों रुपए यहाँ पे खर्च किए जाएंगे शिक्षा के ऊपर। अब देखिए नई शिक्षा का लक्ष्य 2030 तक 3 से 18 वर्ष 18 आयु वर्ग के प्रत्येक बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करता है। यहाँ पे क्या है कि जो नया हमारा लक्ष्य है, नया लक्ष्य क्या था कि 2030 तक वो बच्चों को जोड़ना कि जो शिक्षा के दूर जा चुके हैं, सभी बच्चों तक क्या है शिक्षा को लेके आना, सभी बच्चों तक शिक्षा को पहुंचाना, यानी कि 3 से 18 वर्ष तक के आयु के जो बच्चे हैं हर एक को शिक्षा गुणवत्तापूर्वक मिलनी चाहिए। सो चौदह नंबर पॉइंट है, छठी क्लास के वोकेशनल कोर्स शुरू किए जाएंगे। इसके तहत इच्छुक छात्र इच्छुक छात्रों को छठी क्लास के बाद से ही इंटर्नशिप कराई जाएगी। इसके अलावा म्यूज़िक और आर्ट्स को बढ़ावा दिया जाएगा, इन्हें पाठ्य में लागू किया पाठ्यक्रम में लागू किया जाएगा। अब देखिए म्यूज़िक आर्ट्स क्या है, आपको चूज़ करना होता है कॉलेज में वगैरह, है ना, स्कूल कॉलेज में चूज़ करना होता है टेंथ के बाद। लेकिन अभी क्या है कि छठी क्लास के बाद से ही ये देखिए लगा देंगे, इसमें ऐड कर देंगे कि सभी बच्चे हैं जो म्यूज़िक और आर्ट्स के बारे में जान पाएंगे। वोकेशनल कोर्स शुरू किए जाएंगे, ठीक है, जिसमें क्या है कि बच्चे इंटर्नशिप कराई जाएगी, इच्छुक जो शास्त्र जो छात्र होंगे उनको कोर्स करवाया जाएगा स्पेशल, कि ताकि वो हर एक चीज़ में निपुण हो सके। पंद्रह नंबर पॉइंट क्या है, उच्च शिक्षा के लिए एक सिंगल रेगुलेटर रहेगा। लॉ और मेडिकल शिक्षा को छोड़कर समस्त उच्च शिक्षा के लिए एक एकल अति महत्वपूर्ण व्यापक निकाय के रूप में भारत उच्च शिक्षा आयोग का गठन किया जाएगा। देखिए भारत उच्च शिक्षा आयोग का गठन करेगा, एच ई सी आई का गठन करेगा कि ताकि देखिए सिंगल रेगुलेटर रहेगा, यानी कि उच्च शिक्षा जो है वो देश के पास रहेगी, सिंगल रेगुलेटर रहेगा, ठीक है, यानी कि जो उच्च शिक्षा होगी वो केंद्र के पास रहेगा, वो पूरा ही कंट्रोल करेगा पूरे देश की एजुकेशन को, ठीक है। यानी कि यहाँ पे अगर हम लॉ को छोड़ दें और मेडिकल को छोड़ दें, जो शिक्षा है उसको छोड़ दे, तो शिक्षा के लिए क्या है, एक ही निकाय होगा। आपको एक क्वेश्चन एग्जाम में भी आ सकता है कि देखिए किन को छोड़ा गया है शिक्षा में, लॉ और मेडिकल को छोड़ा गया है, बाकी जितनी भी शिक्षा है देश में उसके लिए एक सिंगल रेगुलेटर होगा, वही रूल बनाएगा पूरे देश में शिक्षा के लिए। पॉइंट नंबर सोलह है, एच ई सी आई के चार स्वतंत्र वर्टिकल होंगे। विनियमन के विनियमन के लिए विनि विनियमन के लिए राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा नियामकी परिषद, मानक निर्धारण के लिए सामान्य शिक्षा परिषद, वित्त पोषण के लिए उच्चतर शिक्षा उच्चतर अनुदान परिषद और प्रत्यायन के लिए राष्ट्रीय प्रत्यायन परिषद एनसी। अब देखिए थोड़े से शब्द यहाँ पे आ, मुश्किल है, उनको थोड़ा बारीकी से पढ़ना पड़ रहा है कि ताकि उसका मतलब जो है वो सही से आए। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि चार स्वतंत्र वर्टिकल होंगे एन के। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि बहुत सारी चीज़ें हैं। देखिए अभी मैंने ऊपर बताया ना आपको कि लॉ मेडिकल को छोड़ के एच ई सी आई का गठन किया जाएगा। उसके देखिए चार स्वतंत्र वर्टिकल होंगे, जिससे क्या है कि शिक्षा का देखा जाएगा कि कहाँ से किसको पैसा कितना देना है, कहाँ पे के ऊपर कोर्स लगाना है, कहाँ पे पैसे खर्च करने हैं, किसको कितना पोषण वित्त देना है, है ना। होता है ना कि देश की शिक्षा को कैसे बढ़ाया जाए, कहाँ पे कितना पैसा लगाना है, सब कुछ ये डिसाइड करेंगे। ठीक है, पॉइंट नंबर सत्रह है, उच्च शिक्षा में 2035 तक 50 फीसद जी ई आर इनकी ग्रॉस एनरोलमेंट रेशो पहुंचाने का लक्ष्य है। फिलहाल 2018 के आंकड़ों का के अनुसार जी ई आर छब्बीस पॉइंट तेरह है। देखिए ये छब्बीस सौ तेरह नहीं है, ये छब्बीस पॉइंट तीन है, छब्बीस पॉइंट तीन प्रतिशत है। उच्च शिक्षा में तीन पॉइंट पाँच है, यहाँ पे यहाँ पे तीन सौ पंद्रह नहीं है, यहाँ पे तीन पॉइंट पाँच है। थोड़ा सा टाइपिंग एरर है, आप इसे सही कर सकते हैं। तीन पॉइंट पाँच करोड़ सीटें जोड़ी जाएंगी। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि 2035 तक 50 परसेंट ग्रॉस एनरोलमेंट रेशो है। ग्रॉस एनरोलमेंट रेशो क्या होता है कि एक साल में कितने बच्चों ने अपनी रजिस्ट्रेशन करवाया, ठीक है। तो गवर्नमेंट क्या है कि 50 फीसद पहुंचा देगी। तो उसके लिए क्या है कि उच्च शिक्षा में 3.5 करोड़ नई सीटें जोड़ी जाएंगी कि ताकि बच्चे इसे आसानी से प्राप्त करें, जो मुख्य धारा से पीछे रह गए हैं उसको फिर से जोड़ा जाए। पहली बार मल्टीपल एंट्री और एग्जिट सिस्टम लागू होगा। आप इसे ऐसे समझ सकते हैं कि आज की व्यवस्था में अगर चार साल इंजीनियरिंग पढ़ने या छः सेमेस्टर पढ़ने के लिए किसी कारणवश आगे नहीं पढ़ पाते तो आपके पास कोई उपाय नहीं होता। लेकिन मल्टीपल एंट्री और एग्जिट सिस्टम में एक साल के बाद सर्टिफिकेट और दो साल के बाद डिप्लोमा और तीन साल के बाद डिग्री मिल जाएगी। इससे उन छात्रों को बहुत फ़ायदा होगा जो जिनकी पढ़ाई बीच में किसी वजह से छूट गई। अब देखिए आपने कहीं पे एडमिशन लिया, मान लीजिए आपने ग्रेजुएशन किया, लेकिन आपने बीच में पढ़ाई छोड़ दी तो आपको उसकी डिग्री नहीं मिलेगी। तो आपको अगर फिर से डिग्री चाहिए तो आपको फिर से एडमिशन लेनी पड़ेगी, पूरी पढ़ाई फिर से स्टार्ट करनी पड़ेगी। लेकिन यहाँ पे क्या है, मल्टीपल एंट्री एग्जिट है, आप कभी भी पढ़ाई छोड़ेंगे आपको उसका सर्टिफिकेट मिल जाएगा। जब आप कंटिन्यू करेंगे तो उसी जगह से करेंगे जहाँ पे आपने अपनी पढ़ाई छोड़ी है।
सो पॉइंट नंबर 19 है यहाँ पे देखिए, नई शिक्षा नीति में छात्रों को यह भी आज़ादी होगी कि अगर वो कोई कोर्स बीच में छोड़कर दूसरे कोर्स में दाखिला लेना चाहे तो वो पहले कोर्स एक खास निश्चित समय तक ब्रेक ले सकते हैं और दूसरा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। मान लीजिए आपने जो है कोई एक कोर्स आपने शुरू कर लिया लेकिन आपने वो कोर्स बीच में छोड़ दिया, तो वहाँ पे आप उस कोर्स को छोड़कर दूसरा कोर्स ले सकते हैं और पहले कोर्स में ब्रेक ले सकते हैं, दूसरा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। यानी कि आपने मान लीजिए कि ग्रेजुएशन में पार्टिसिपेट किया, सॉरी ग्रेजुएशन में आपने एडमिशन लिया, आपने एक सेमेस्टर किया, आपने पढ़ाई बीच में छोड़ दी, आपने दूसरा कोर्स ज्वाइन कर लिया, है ना, तो आपने वहाँ पे क्या है ब्रेक ले लिया। ब्रेक का मतलब अगर आपको लगता है कि नहीं मेरे को फिर से वहीं जाना है तो आप वहाँ पे जा सकते हैं। वो शिक्षा में देखिए बहुत सारे बदलाव किए गए हैं। बीस नंबर पॉइंट है, जो छात्र जो छात्र ठीक है, जो छात्र रिसर्च करना चाहते हैं, जो छात्र रिसर्च करना चाहते हैं उनके लिए चार साल का डिग्री प्रोग्राम होगा। यानी कि जो छात्र देखिए रिसर्च करना चाहते हैं उनके लिए चार साल का डिग्री प्रोग्राम होगा, वो चार साल में डिग्री करेंगे। उसके बाद देखिए जो लोग नौकरी में जाना चाहते हैं वो तीन साल का डिग्री प्रोग्राम करेंगे। जो छात्र रिसर्च करना चाहते हैं वो चार साल का डिग्री प्रोग्राम करिए, जो नौकरी करना चाहते हैं वो तीन साल का डिग्री प्रोग्राम करेंगे। लेकिन जो रिसर्च में जाना चाहते हैं वो एक साल के लिए एमए के साथ चार साल के डिग्री प्रोग्राम के बाद सीधे पीएचडी कर सकते हैं। यानी कि देखिए जो रिसर्च में जाना चाहते हैं वाकई ही वो एक साल के लिए एमए करेंगे, उसके साथ क्या है चार साल का डिग्री प्रोग्राम करेंगे तो सीधे ही पीएचडी कर सकते हैं, उनको एमफिल करने की ज़रूरत नहीं है। आप देखिए पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद पहले एमफिल करना होता है, फिर पीएचडी करना होता है, बहुत टाइम लग जाता है। अभी क्या है आपने एमए किया, एक साल लगाया, चार साल आपने देखिए वो डिग्री प्रोग्राम किया, सीधे ही पीएचडी करिए, एमफिल की ज़रूरत नहीं है। यानी कि आने वाले समय में एमफिल ख़त्म हो जाएगी। सो नेक्स्ट है पॉइंट नंबर ट्वेंटी वन, शोध करने के लिए और पूरी उच्च शिक्षा में एक मजबूत अनुसंधान संस्कृति तथा अनुसंधान क्षमता को बढ़ावा देने के लिए एक शीर्ष निकाय के रूप में नेशनल रिसर्च फाउंडेशन यानी कि एनआरएफ की स्थापना की जाएगी। अब देखिए शोध करने के लिए क्या है, पूरी शिक्षा में मजबूत अनुसंधान संस्कृति, अनुसंधान क्षमता को बढ़ावा देने के लिए क्या है, एक फाउंडेशन बनाया जाएगा, स्थापना की जाएगी कि ताकि एनआरएफ का मुख्य उद्देश्य क्या होगा, विश्वविद्यालय के माध्यम से शोध की संस्कृति को सक्षम बनाया जाएगा। एनआरएफ स्वतंत्र रूप से सरकार द्वारा एक बोर्ड गवर्नेंस द्वारा शासित होगा। अब देखिए किसी भी शिक्षा में बढ़ावा करना है तो अनुसंधान बहुत ज़रूरी है। अनुसंधान का मतलब क्या है कि क्या क्या चीज़ें नई लेके आए। अब देखिए आपको पता है कि कोरोना वायरस है, उसकी वैक्सीन बन चुकी है, है ना, तो जो जो नई चीज़ें ऐड होती जाएंगी, जो शोध होता जाएगा, उसे अपडेट करना कि ताकि एजुकेशन वो घिसी पिटी वो एजुकेशन नहीं देना, आज की एजुकेशन देना कि क्या चल रहा है देश में, कि ताकि बच्चे उससे क्या है कि पहचान सके कि हमारे देश में होता क्या है। अब देखिए, उच्च शिक्षा संस्थानों को फीस चार्ज करने के मामले में और पारदर्शिता लानी होगी। अब देखिए, बहुत सारे संस्थान हैं बहुत ज़्यादा फीस चार्ज करते हैं। अब वो क्यों करते हैं? पारदर्शिता लानी होगी, मतलब कि आपको बताना होगा उनको कि वो फीस किसके लिए और कहाँ के लिए आपसे ले रहे हैं, कौन सी फीस है। जब आपसे फीस लेंगे आपको पूरा देंगे कि ये फीस इसके लिए है, ये फीस उसके लिए है। S C, S T, O B C और अन्य श्रेणियों से जुड़े हुए छात्रों की योग्यता को प्रोत्साहित करने का प्रयास किया जाएगा। छात्रवृत्ति प्राप्त करने वाले छात्रों की प्रगति को समर्थन प्रदान करना, उसे बढ़ावा देना और उसकी प्रगति को ट्रैक करने के लिए राष्ट्रीय छात्रवृत्ति पोर्टल का विस्तार किया जाएगा। देखिए, S C, S T, O B C छात्र हैं, विशेष श्रेणी से जुड़े हैं, उनको देखिए यहाँ पे क्या है, रिजर्वेशन मिलेगा अभी तक जो मिलता आया है, छात्रवृत्ति मिलेगी कि ताकि वो आगे बढ़ सके, अपनी पढ़ाई को पूरा कर सके। निजी उच्च शिक्षण संस्थानों को अपने यहाँ छात्रों को बड़ी संख्या में मुफ्त शिक्षा और छात्रवृत्ति की पेशकश करने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा। अब देखिए, सरकारी संस्थान में तो आपको मिल जाती है, इन सभी छात्रों को स्कॉलरशिप मिल जाती है, लेकिन निजी उच्च शिक्षण संस्थानों में नहीं मिल पाती। बहुत जगह पे गवर्नमेंट उनको भी प्रोत्साहित करेगी कि ताकि निजी संस्थानों में भी S C, S T, O B C और अन्य श्रेणी के जो छात्र हैं जो पढ़ाई से वंचित हैं, उनको मुफ्त शिक्षा या छात्रवृत्ति दी जा सके। तो देखिए, पॉइंट नंबर 24 है, ई पाठ्यक्रम क्षेत्रीय भाषाओं में विकसित किए जाएंगे। इनके देखिए जो ई पाठ्यक्रम है वो क्षेत्रीय भाषा जो है उसमें विकसित किए जाएंगे। वर्चुअल लैब विकसित की जाएगी और एक राष्ट्रीय शैक्षिक टेक्नोलॉजी फोरम NETF बनाया जा रहा है। यानी कि देखिए ई पाठ्यक्रम क्या है कि जो आपका इलेक्ट्रॉनिक सिलेबस जो आप ऑनलाइन कर सकते हैं, उसमें क्षेत्रीय भाषा भी रखी जाएगी, ठीक है। सो पॉइंट नंबर 25 है, हाल ही में महामारी और वैश्विक महामारी में वृद्धि होने के परिणाम स्वरूप ऑनलाइन शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए सिफारिशों के व्यापक सेट को कवर किया गया है, जिससे जब कभी और जहां भी पारंपरिक और व्यक्तिगत शिक्षा प्राप्त करने का साधन उपलब्ध होना संभव नहीं है, गुणवत्तापूर्वक शिक्षा के सभी वैकल्पिक साधनों की तैयारियां तैयारियों को सुनिश्चित करने के लिए स्कूल और उच्च शिक्षा दोनों को ई शिक्षा की जरूरतों को पूरा करने के लिए MHRD में डिजिटल अवसंरचना, डिजिटल कंटेंट और क्षमता निर्माण के उद्देश्य से एक समर्पित इकाई बनाई जाएगी। अब देखिए होता क्या है, कोविड नाइन्टीन आया, कोरोना वायरस आया, अभी क्या है कि ऑनलाइन शिक्षा हो गई। आप ये वीडियो भी ऑनलाइन देख रहे हैं, स्कूल की कॉलेज की पढ़ाई सारी ही ऑनलाइन हो गई। लेकिन देखिए वो बच्चे जिनके पास मोबाइल नहीं है, लैपटॉप नहीं है, गांव से आते हैं, उनकी पढ़ाई तो पीछे रह गई। सो उसको ध्यान में रखते हुए गवर्नमेंट ने क्या है, बहुत सारे कदम उठाए हैं। डिजिटल अवसंरचना की जाएगी कि ताकि वो बच्चे भी साथ में जुड़ पाएँ। तो लास्ट पॉइंट है ट्वेंटी सिक्स पॉइंट, सभी भारतीय भाषाओं के लिए संरक्षण, विकास और उन्हें और जीवंत बनाने के लिए नई शिक्षा में पाली, फारसी और प्राकृत भाषाओं के लिए एक Indian Institute of Translation and Interpretation. अब देखिए यहाँ पे ये पूछा जा सकता है कि बताइए कि नई शिक्षा नीति में कौन सी भाषा जोड़ी गई है, पाली, फारसी और प्राकृत। राजा अशोक के टाइम की देखिए जो पाली भाषा, प्राकृत भाषा है ना, वो यहाँ पे जोड़ी गई है। फारसी भाषा जो है इसके लिए क्या है, Indian Institute of Translation and Interpretation राष्ट्रीय संस्थान की स्थापना करने और शिक्षण संस्थानों में संस्कृत और सभी भाषा विभागों को मजबूत करने और ज़्यादा से ज़्यादा उच्च शिक्षण संस्थानों के कार्यक्रम में शिक्षा के माध्यम के रूप में मातृभाषा, स्थानीय भाषा का उपयोग करने की सिफारिश की गई है। ताकि आप देखिए यहाँ पे क्या है कि नई शिक्षा नीति में पाली, फारसी और प्राकृत भाषा को जोड़ा है, जिसके लिए Indian Institute of Translation and Interpretation बनाया गया है। और देखिए यहाँ पे क्या है कि राष्ट्रीय संस्थान की स्थापना की जाएगी ताकि, और इसमें क्या है देखिए, उच्च शिक्षण संस्थानों में संस्कृत और सभी भाषा को मजबूत किया जाएगा, संस्कृत भाषा पे भी ध्यान दिया जाएगा और जो क्षेत्रीय भाषा है, जो मातृभाषा है उसके लिए भी उपयोग करने की सिफारिश की जाएगी। यह कि बच्चा अपनी मातृभाषा में पढ़े, स्थानीय भाषा में पढ़े, संस्कृत भाषा को भी लेके आया जाएगा, फारसी प्राकृत भाषा को भी लेके आया जाएगा। सो ये थी न्यू Education Policy, इनकी नई शिक्षा नीति जो है संक्षेप रूप में। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।